तो hello friends, welcome to my YouTube channel mister Y K technical Gyan. और आज मेरे पास अवेलेबल है Samsung Galaxy A twenty three five G phone और इस फ़ोन में आ चुका है एक नया software update. दोस्तों, सैमसंग अपने फ़ोन में समय समय पर software अपडेट्स देता रहता है, जिससे कि फ़ोन की सिक्योरिटी इंप्रूव रहे, फ़ोन की परफॉर्मेंस इंप्रूव रहे, फ़ोन में न्यू इनहांस फीचर्स ऐड करे जा सके और साथ साथ अगर फ़ोन में कोई बग्स है तो बग्स को भी ठीक करा जा सके, ताकि जो यूज़र है उसका एक्सपीरियंस काफ़ी ज़्यादा बेहतर रहे और फ़ोन में कोई इशू ना हो। लेकिन कभी कभी software update में बग्स रिमूव होने की जगह बग्स ऐड हो जाते हैं, तो ऐसा आपके साथ ना हो, इसलिए मैंने एक अलग से वीडियो बनाई है जिसकी लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दी है। उस वीडियो में मैंने आपको बताया कि software update करते समय आप कौन कौन सी बातों का ध्यान रखें, कौन कौन सी गलती ना करें। वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वो वीडियो ज़रूर देखना। और उसके अलावा बहुत से लोग फ़ोन को कभी काफ़ी समय तक software update नहीं करते तो फ़ोन में बहुत से बग्स आते हैं, तो प्लीज़ आप अपने फ़ोन को अप टू डेट रखें। और ऐसा मैं नहीं कह रहा, ऐसा कंपनी के लिए यहाँ पर लिखा भी हुआ है, जो कि मैं आपको आगे जाके वीडियो में बताने वाला हूँ, तो प्लीज़ वीडियो वीडियो देखना। उसके बाद ही जो डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको वीडियो दी है वो आप ज़रूर देखना। अब बैक टू the video, आपको software update डाउनलोड कैसे करना है और इंस्टॉल कैसे करना है, तो सिंपली यहाँ पर आपको अपने फ़ोन की सेटिंग्स में जाना होगा। ये जो तरीका है सैमसंग के सभी फ़ोन में सेम ही काम करता है। यहाँ पर सबसे पहले आपको जाना होगा अपने फ़ोन की सेटिंग्स में। यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करना होगा। जैसे आप स्क्रॉल डाउन करोगे आपको एक ऑप्शन मिलेगा software update का, उस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होगा। अब जैसे आप क्लिक करोगे यहाँ पर आपको पहला ही ऑप्शन मिल जाएगा डाउनलोड एंड इंस्टॉल, इस ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना होगा। अब आप यहाँ पर देख सकते हो अपडेट रेडी टू इंस्टॉल, क्योंकि मैं इसे डाउनलोड कर चुका हूँ, आपको डाउनलोड करने के लिए कहेगा। ऊपर आप देख भी पा रहे हो अपडेट रेडी टू इंस्टॉल। अब अगर डाउनलोड करने की बात ही करें तो कितने एम बी का ये software update होगा, तो बहुत छोटा सा software update है, टू थर्टी वन एम बी का ये software update है, ढाई सौ एम बी से कम का software update है, जिसे आप डेफिनेटली अपने मोबाइल डेटा पे भी डाउनलोड कर सकते हो। अब software update है तो कुछ ना कुछ तो नया होगा या तो कुछ इंप्रूव होगा, नॉर्मल सी बात है। तो क्या नया है या क्या इंप्रूव है उसे देखने के लिए आप थोड़ा स्क्रॉल डाउन करें, आप देख सकते हो the security of your device has been improve, मतलब यहाँ पर फ़ोन की सिक्योरिटी को इम्प्रूव करा गया है और किसी भी फीचर के बारे में यहाँ पर इंफॉर्मेशन नहीं दी गई, मतलब ये अपडेट आपके फ़ोन की सिक्योरिटी के लिए। लेकिन साथ साथ यहाँ पर software update करने के बेनिफिट भी लिखे गए, जो कि मैंने आपको शुरुआत में बताए थे। स्टेबिलिटी को इंप्रूव करता है, बग्स को ठीक करता है, न्यू इनहांस फीचर्स ऐड करता है। और साथ साथ यहाँ पर एक साफ चीज़ लिखी गई है कि फ़ोन की परफॉर्मेंस बरकरार रखने के लिए अपने फ़ोन को अप टू डेट रखें, रेगुलरली आप अपने फ़ोन को अपडेट करें। जो कि मैंने आपको पहले कहा था कि कंपनी भी कहती है कि फ़ोन को अप टू डेट रखना चाहिए। लेकिन यहाँ पर कुछ कंडीशंस भी है जिसके बारे में आपको जानना बहुत ज़रूरी है। अब यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करोगे तो आपको देखने मिलेगी कंडीशंस। अब यहाँ पर पहली जो कंडीशन है, यहाँ पर लिखा गया है कि software update करते समय आप अपने फ़ोन का इस्तेमाल नहीं कर पाओगे, आप इमरजेंसी कॉल भी नहीं कर पाओगे, तो आप प्लीज़ फ्री होकर ही software update करना। उसके बाद software update के करने के बाद कभी-कभी फ़ोन की कुछ सेटिंग्स भी चेंज हो सकती है। और यहाँ पर एक खास चीज़ लिखी है कि software update आपके पर्सनल डेटा पे इफेक्ट नहीं करता, लेकिन हमेशा बेहतर रहता है कि आप अपना डेटा का बैकअप ज़रूर लें। और मैंने जो वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दी है, मैंने ये सारी चीज़ें आपको डिटेल में बताई है, आप वहाँ से ज़रूर देखना। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना, मेरी यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, और ये वीडियो आपको कैसी लगी।